दोस्तों Vivo T3, Vivo T3 का semi version Vivo T3x अब लॉन्च हो चुका है। अब Vivo T3 जो था वो था 15 से 20 हजार की रेंज में वो फोन था। Vivo T3x जो है वो आपको अंडर 15 के में मिल रहा है, लेकिन अंडर 15 के में काफी सारे अच्छे फीचर्स है इसमें, लेकिन काफी सारी गलती भी Vivo कंपनी ने इसमें करी है। आज के इस वीडियो में हम Vivo T3x की सारी Specifications का Review करेंगे और आपको एक फाइनल कंक्लूजन पर लेके जाएंगे कि क्या Vivo T3x अगर आप खरीदना चाहते हो तो वर्थ इट है या नहीं है, क्या उसकी रेटिंग है, क्या उसके प्रोस है, कौन से, सब कुछ आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन भाई वीडियो को एक लाइक कर दो और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Tech Table 360 पे आपको 360 डेज टेक्नोलॉजी से जुड़े वीडियोस रेगुलरली मिलते रहते हैं। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं प्रोसेसर की। यहाँ पे जो हमें प्रोसेसर मिला है वो क्या अंडर 15 के लिए वर्थ इट है? और हमारा जवाब है कि जी हाँ, अंडर 15 के में ये वर्थ इट नहीं बल्कि बियॉन्ड वर्थ इट है। यहाँ पे आपको स्नैपड्रैगन 6 जेन 1 प्रोसेसर मिल रहा है। जस्ट इमेजिन, स्नैपड्रैगन 6 जेन 1 प्रोसेसर आपको अंडर 15 के में मिल रहा है, जो कि एक बहुत ही अच्छी डील होगी। सो परफॉर्मेंस का तो कोई इश्यू नहीं रहेगा। अगर आप Vivo T3x खरीदते हो तो धमाधम स्पीड मिलेगी। आप चाहे गेमिंग करो, फोटोग्राफी करो, एडिटिंग करो, जो भी अपने फंक्शनलिटी मल्टीटास्किंग करो, स्पीड आपको इसमें अच्छी मिलेगी। तो यस, प्रोसेसर में कोई कमी नहीं रखी है, प्रोसेसर जस्ट अमेजिंग। अब बात करते हैं दोस्तों इसके डिस्प्ले की। देखिए अंडर 15 के में अगर आप ये एक्सपेक्ट करते हो कि आपको एमोलेड डिस्प्ले भी मिलेगी, आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलेगा, आपको जो है वो 3000 निट्स कलर वो सब मिलेगा, बट ऐसा नहीं होता है। अंडर 15 के में जो फोन लॉन्च होते हैं उसमें कुछ ना कुछ 19-20 रहता है, लेकिन Vivo ने अपने कंज्यूमर को मैक्सिमम चीजें मैक्सिमम चीजें यहाँ पे दी है। तो यहाँ पे आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल रहा है, जो कि 6.72 इंचेस की डिस्प्ले के साथ आता है, जो कि एफ एच डी प्लस है, I P S display, AMOLED display नहीं है। इससे कोई ज्यादा इतना फर्क नहीं पड़ेगा। अंडर 15 के में अगर आपको डिस्प्ले में ये कॉन्फ़िगरेशन मिल रही है तो ये सफिशिएंट है और ये अच्छी डील होगी अगर डिस्प्ले के पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखो तो। अब बात करते हैं जरा म्यूजिक की, क्योंकि म्यूजिक जो है वो इसके यूएसपी कहा जा सकता है इस रेंज में। अंडर 15 के में आपको ड्यूअल स्टीरियो स्पीकर मिले हैं, जो कि 360 इमर्सिव इफेक्ट आपको म्यूजिक में देंगे। तो यस, ये बहुत ही यूनिक चीज है इस रेंज में, इस सेगमेंट में, क्योंकि ज्यादातर कंपनीज जो है फोन लॉन्च करती है अंडर 15 के, 10 के टू 15 के में, बट वहां पे ये जो फीचर्स होते हैं, ये थोड़े जो एंटरटेनमेंट वाले या एंजॉयमेंट वाले फीचर्स होते हैं वो मिस हो जाते हैं। अब यहाँ पे Vivo T3x में आपको जो स्टीरियो स्पीकर मिला है वो काफी अमेजिंग है, 360 इमर्सिव इफेक्ट आपको मिल रही है। तो ये स्पीकर भी बहुत अच्छा दिया है यहाँ पे। अब बात करते हैं बैटरी की। तो बैटरी में क्या यहाँ पे आपको कॉम्प्रोमाइज करना पड़ा है या फिर बैटरी यहाँ पे आपको अच्छी मिली है? तो सवाल का जवाब ये है भाई कि बैटरी आपको यहाँ पे वो बढ़िया मिली है। यहाँ पे आपको 6000 एम एच की बैटरी मिली है, जो कि 44 वॉट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ आती है, यानी कि आप जो है वो आराम से चार्जिंग कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। फोन बिंदास यूज करो। 44 वॉट 6000 mAh बैटरी, यानी कि एक घंटे में आपका फोन जो है वो ऑलमोस्ट चार्ज हो जाएगा, एक से डेढ़ घंटे में। तो इस बैटरी के चार्जिंग का तो कोई प्रॉब्लम है नहीं, प्लस 6000 mAh की बैटरी है तो काफी कुछ कंपनी ने यहाँ पे दावा किया है, अगर आप कंटिन्यूस 23 घंटे तक यूट्यूब देखोगे तब जाके इसकी बैटरी जो है वो जीरो होगी। अगर आप कंटिन्यूस 18 आवर्स तक शॉर्ट्स, रील्स वगैरह सोशल मीडिया सर्व करोगे तब जाके इसकी बैटरी जो है वो डाउन होगी। अगर आप कंटिन्यूस 10 आवर्स तक गेमिंग खेलोगे तब जाके इसकी बैटरी जो है वो डाउन होगी, यानी कि आपको यहाँ पे बहुत ज्यादा क्लैरिटी दी जा रही है बैटरी के मामले में। तो ये एक अच्छी बात है। वैसे इतना ज्यादा कंटिन्यू कोई करने नहीं वाला, दिन का हार्डली आप एक दो घंटा यूट्यूब देखोगे, एक दो घंटा शॉर्ट्स रील्स वगैरह चलाओगे, गेमिंग अगर आप करते हो तो वो भी शायद हो सकता है एक दो घंटा, और इसमें से भी कुछ चीजें 24 घंटे का ही दिन होता है, कितना कुछ कर लोगे एक दिन में। तो बैटरी, यस, बैटरी यहाँ पे अच्छी दी गई है। अब बात करते हैं कैमरे की। दोस्तों कैमरा यहाँ पे जो प्राइमरी कैमरा है वो 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा है, जो इसके पीछे जो है ड्यूअल कैमरा है, 2 मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट कैमरा होगा 50 मेगापिक्सल के साथ, जैसे कि अन्य फोन में हमें देखने मिलता है 50 megapixel plus 2 megapixel. But मान लिया कि भाई प्राइमरी कैमरा अच्छा दिया है, बट यहाँ पे एक ट्विस्ट दिया है Vivo T3x ने, वो है उसके फ्रंट कैमरे में, सेल्फी कैमरे में। यहाँ पे आपको सिर्फ 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा दिया गया है, जो कि आज के टाइम में इतना अच्छा मैं नहीं मानता। अगर आपको अच्छे खासे वीडियोस वगैरह शूट करने हैं सेल्फी कैमरे से, जैसे कि यूट्यूब के लिए, सोशल मीडिया के लिए, तो आपको 16 मेगापिक्सल की जरूरत रहती है। अगर आपकी स्पेशली नीड यही है कि आप जो है वो वीडियो शूट करना चाहते हो, इसलिए आप एक अच्छा फोन ले रहे हो, अच्छा कैमरा वाला फोन लेना चाहते हो, तो ये फोन आपके लिए नहीं है। आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा वाला फोन लेना चाहिए। और अगर आपका बजट ज्यादा है तो 32 मेगापिक्सल वाले वेरिएंट्स भी अवेलेबल है, उसके ऊपर भी हमारी चैनल पे वीडियोस जो है वो अवेलेबल है, आप चेकआउट कर सकते हो। चाहे मोटोरोला Edge 50 Fusion हो, मोटोरोला Edge 50 Pro हो, काफी सारे वेरिएंट्स जो है वो अवेलेबल है। आपको थोड़ा अपना बजट जो है वो थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा, अठारह हजार, उन्नीस हजार से लेके पच्चीस हजार तक अगर आप जा सकते हो तो आपको वो वेरिएंट्स भी मिल जाएंगे। लेकिन अगर Vivo T3x लेके आप ये सोचोगे कि अच्छे खासे आप सेल्फी से वीडियोस फोटो शूट कर पाओगे, तो ऐसा इमर्सिव जबरदस्त एक्सपीरियंस आपको इसमें नहीं मिलने वाला है। तो ये ये इसका एक माइनस पॉइंट है, जो कि मैंने वीडियो की शुरुआत में ही बात करी थी कि ये थोड़ी गलती, ये थोड़ी नहीं बहुत बड़ी गलती है, क्योंकि सेल्फी कैमरा किसी भी स्मार्टफोन के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होता है। I don't know कि उन्होंने इस चीज के बारे में क्यों नहीं सोचा। 16 मेगापिक्सल जो है वो एक बेसलाइन होता है आज के टाइम में। बाकी मोटा मोटा बात करो तो आपको यहाँ पे I P sixty plus की जो है प्रोटेक्शन मिल रहा है, वाटर और डस्ट प्रोटेक्शन है, सो यस फोन आपका प्रोटेक्टेड रहेगा। आपको एंड्रॉइड 14 UI के साथ ये फोन मिल रहा है। आगे जाके एक दो वर्जन तक आपको अपग्रेडेशन मिलेगा, सिक्योरिटी पैचेस कुछ साल तक मिलेंगे। तो ओवरऑल फोन की जो जो है प्लस पॉइंट काफी ज्यादा है। अगर हम फ्रंट कैमरा, selfie camera का इग्नोर करो, अगर तो आपकी नीड है ही नहीं selfie camera, front camera, तब तो ये फोन आपके लिए परफेक्ट है, खरीद लेना चाहिए आपको ये फोन। अब इसकी रैम और स्टोरेज क्या है, किस किस तरह के इसके वेरिएंट है, उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे आपको फोर जी बी रैम और one twenty eight G B storage वाला जो फोन है वो तेरह हजार चार सौ निन्यानवे में मिलेगा। छह जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज वाला फोन आपको चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे में मिलेगा। आठ जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी वेरिएंट भी अवेलेबल है, जो कि आपकी आपको सोलह हजार चार सौ निन्यानवे में मिल जाएगा। अब अंडर फिफ्टीन के की बात जो मैं कर रहा था वो मैं इसलिए कर रहा था कि इसके ऊपर एच डी एफ सी और एस बी आई के कार्ड के अप टू फिफ्टीन हंड्रेड ऑफ के ऑफर है। सो, मैं अगर आपको एक परफेक्ट वेरिएंट सजेस्ट करूं जो आप अंडर फिफ्टीन के ले सको, वो होगा सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B storage, जो कि डिस्काउंट के बाद आपको अंडर फिफ्टीन के में मिलेगा। फ्लिपकार्ट पे 24 अप्रैल से इसका सेल शुरू होगा। अगर आप ये फोन खरीदना चाहते हो तो आप वहां पे वेबसाइट पे जाके खुद को रजिस्टर कर सकते हो। नोटिफाई अलर्ट के लिए आप उसमें रजिस्टर कर लो, आपको अलर्ट आ जाएगी। फोन की प्री बुकिंग में आप जो है वो पार्ट लेके फोन को प्री बुक भी कर सकते हो। सो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। Vivo T3x से जुड़ी इन डेप्थ स्पेसिफिकेशन आपको मिली होगी। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि Tech Table 360 पे आपको टेक्नोलॉजी से जुड़े वीडियोस रेगुलरली मिलते रहते हैं। तो चलिए मिलते हैं Tech Table 360 के आने वाले वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।